उन्नीस सौ नब्बे में राजस्थान के एक बहुत ही विख्यात कॉलेज के बाहर एक लड़की रो रही थी, या यूँ कहिए एक हिंदू लड़की रो रही थी। तो कुछ रसूखदार मुस्लिम युवक उसके पास जाके कारण पूछे तो उसने बताया कि पैसों के कारण मेरा एडमिशन नहीं हो पाया। तो वो मुस्लिम लड़के थे भाई, वो आ, khadim थे ख्वाजा moinuddin chisti के dargah के, तो वो फरिश्ते थे, फरिश्ते। तो उन फरिश्तों ने उसको पैसे दिए कि जाओ एडमिशन करा लो। लड़के खुश, जाके एडमिशन करा ली। उसको तो लगा भाई ये तो नेक बंदे हैं। फिर हुआ क्या कि धीरे धीरे वो लड़के उससे मिलने लगे। एक बार पैसे दिए तो लड़की के मन में भी था कि हाँ ठीक है, अच्छे लोग हैं और रसूखदार हैं, पैसे वाले हैं, दोस्ती बढ़ गई। तो उन्होंने एक बार लड़की को अपने फार्म हाउस पे बुलाया। ये khadim थे, khadim फारूक chisti, और एक और था वो भी khadim ही था, chisti ही था। khadim मतलब कि chisti के dargah के जो सेवक होते हैं, ये एक ही परिवार के होते हैं, तो एक खादिमों के परिवार से था। तो लड़की बार बार आने लगी, उसको फार्म हाउस पे बुलाए। जब बार बार मिलने लगे तो किसी भी फंक्शन का हवाला देके, कोई पार्टी का हवाला देके उसको फार्म हाउस पे ले गए एक दिन, और फार्म हाउस पे उसके साथ Rape किए। उसकी फ़ोटोज़ नग्न अवस्था में उसकी फ़ोटोज़ खींचे। उस टाइम तो ऐसे कैमरे होते नहीं थे, फ़ोन होते नहीं थे, तो नेगेटिव बनते थे कैमरों से। तो उसकी फ़ोटोज़ खींच के रख लिए। अब उसको धमकी दी कि बेटा अपने और दोस्तों को ले आओ और महिला साथियों को, जिसके साथ वो अपनी दरिंदगी कर सकें, नहीं तो इसको फैला देंगे। वो लड़की डर गई। वो बदनामी के डर से अपनी बाकी सहेलियों को कैसे भी करके मनाई जो है कि पार्टी है, चलो मज़े आएंगे ये वो। उनको ये नहीं बताया कि वहाँ जाके कुछ ऐसा है। उनको पार्टी का ला, लालच देके या फिर किसी और तरीके से ही उनको उस फार्म हाउस पे ले गए जहाँ पे उनके साथ फिर वही हुआ, और फिर उनको धमकी दी गई कि अपने साथी को ले आओ। ये एक स्कैंडल, ये एक स्कैम जो था, मतलब इसको कहो कि एक चेन बनती गई। ये चेन ढाई सौ लड़कियों की ज़िंदगी बर्बाद कर दी, जिनमें से कईयों के साथ गैंग Rape हुआ। और अब सोच रहे होंगे कि अच्छा अगर इतना जघन्य अपराध हुआ तो अपराधियों को तो फांसी हुई होगी भाई पता चलने के बाद। तो बता दूं अपराधी खुले घूम रहे हैं अभी भी। जी हाँ, ये हमारे समाज की विडंबना क्या है, या हिंदू समाज का सोता हुआ पता नहीं क्या कहें भाई, कुंभकर्ण की नींद सोया है हमारा हिंदू धर्म, हिंदू समाज के लोग कि अभी तक वो खुले घूम रहे हैं। भाई कोई दूसरा धर्म होता तो सर तन से जुदा हो गए होते। खैर, आगे की कहानी हुई कि भाई पता कैसे चला अगर ये सब हुआ, तो हुआ यूँ कि देखो नब्बे से बानवे का दशक था, ये बानवे की कहानी है। एक फिल्म आई है Ajmer 92 करके, देखिएगा उसको, तो उसमें बहुत अच्छे से बताया गया। तो एक आ, कहानी ये थी कि वो नेगेटिव्स थे, तो जब काफ़ी हो गए वो नेगेटिव्स, तो किसी उन्हीं खादिमों के, क्योंकि वो रईस ज़्यादा थे, तो उनके कोई मित्र थे जिनकी ये भरोसा एक फिल्म को नेगेटिव को जो है पॉजिटिव में कन्वर्ट, मतलब कि वो काली वाली जो फ़ोटो आती थी रील की, उसको साफ़ करते थे, सही भाषा में बोलें तो तो वो साफ़ करने की जो फोटोग्राफी की दुकान थी वहाँ पे वो रील दे आए और चार गुना ज़्यादा पैसे दिए उसके। तो वहाँ पे एक संतोष गुप्ता करके पत्रकार थे, उनके कान खड़े हो गए भाई क्या बात है, इतने अमीर लोग इतना ज़्यादा पैसा दे रहे हैं एक रील के लिए, कुछ तो है। तो उन्होंने बहुत जद्दोजहद की, तो उनके हाथ चार रील लगी। उन्होंने देखा कि उसमें लड़कियों के संपूर्ण रूप से नग्न नेगेटिव्स हैं। अब आगे क्या हुआ कि जब उन्होंने अपने मित्र को दी उसको रील को पॉजिटिव में बदलने के लिए, तो वहाँ के जो, अब वो खुद तो करेगा नहीं, उसने वर्कर्स को दी। वर्कर्स ने जब उसको देखा तो उसने भी इसका फ़ायदा उठाया। उनने फिर से लड़कियों को ब्लैकमेल किया वर्कर्स ने, और उनने भी उनके साथ दुर्व्यवहार किया। बाद में संतोष गुप्ता ने अपने समाचार पत्र में इस चीज़ को बहुत ही मुखरता से उठाया। उन्होंने दो तीन बार छापा इसको। उन्होंने जब देखा कि कोई उनको ध्यान नहीं दे रहा है तो लड़कियों के चेहरे को और ब्लर करके उन्होंने पूरी फ़ोटो पब्लिश कर दी कि देखो ये चीज़ है। तो समाज जागा राजस्थान का, Ajmer का, और Ajmer बंद का ऐलान हुआ। काफ़ी चीज़ें हुई। फिर फाइनली संतोष गुप्ता ने खादिमों की फ़ोटो डाल दी कि अभी तक ये लोग खुले घूम रहे हैं। तो उस समय की बीजेपी की सरकार थी भैरव सिंह शेखावत की, उन्होंने भी मामले को गंभीरता को समझा और जो ये कांग्रेस यूथ विंग के प्रेसिडेंट थे khadim chisti, यही फारूक जिसके ऊपर आरोप लगा था, क्योंकि ये लोग सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक तरीके से बहुत ही ज़्यादा बलशाली थे, तो इनके ऊपर बहुत ही संभल के जो है काम करना था, क्योंकि Hindu muslim का एंगल बहुत ज़्यादा था। और हमारे समाज की विडंबना ही यही है कि हम उस हिंदू परिवार से आते हैं जहाँ पे एक समय औरतों को शिक्षा दी जाती थी शस्त्र की। आपको याद होगा तो इसी इसी राजस्थान में रानी पद्मिनी थी जिनको दिखाने भर मात्र से युद्ध हो गया था और उनको छू ना पाए कोई आ, नेक अल्लाह का फरिश्ता उनको छू ना पाए, उन्होंने अपने आप को अग्नि के हवाले कर दिया। वही हिंदू समाज की लड़कियां किन्हीं दो कौड़ी के खादिमों से जो है ब्लैकमेल हो जा रही हैं और उनके साथ ऐसी घटनाएं हो रही हैं। इसमें गलती हमारी भी है। अगर वो पहली लड़की उसने कदम उठा लिया होता, ठोस कदम उठाया होता, तो ढाई सौ लड़कियों की ज़िंदगी बच सकती थी, ढाई सौ लड़कियों की। हमको जागना होगा, हमको जगाना होगा। और अभी जो खुले सांड की तरह घूम रहे हैं Ajmer हत्या का, Ajmer दुष्कर्म कांड के आरोपी, उनको गोली मार देनी चाहिए, उनको फांसी दिलवानी चाहिए, कानूनी वैध रूप से उनके ऊपर कार्रवाई की जानी चाहिए और उनको फांसी तो कम से कम होनी चाहिए। इसीलिए मेरा आग्रह है कि इस बात को जितना ज़्यादा मुखरता से उठा सकें उठाइए और इस वीडियो को शेयर करिए। भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय श्री राम।